हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Pathfinder पर। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि art and culture की सीरीज हम लोगों ने स्टार्ट की है और art and culture में प्रीलिम्स से लेकर आपके Mains में वेटेज बहुत ज़्यादा रहा है। इसी art and culture में हमने पहला टॉपिक किया था जो आपके साथ सिविलाइजेशन। आज मैं बुद्धिस्ट कल्चर या बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर का पहला पार्ट कराने जा रहा हूं आपको, जो कि है stupa architecture. ठीक है जी, तो आज मैं यहाँ पे फोकस करने जा रहा हूँ स्तूप आर्किटेक्चर पे। क्लियर, स्तूप क्या था वो सारी चीजें आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो जैसा कि आपको यहाँ पे एक स्तूप दिख रहा होगा, तो बोला जाता है कि मान लीजिए, जस्ट एक इमेजिन करिए, एक कल्पना मात्र है, एक इमेजिनेशन है कि एक धर्म, अगर मैं उस समय पे जाके बोलूं तो धर्म भी नहीं, एक पंथ जिसके बहुत से अनुयायी थे, फॉलोअर थे, लेकिन जब उस पंथ के प्रधान का, उस सेक्ट के हेड का जब उनकी मृत्यु होती है, उसके बाद में एक क्वेश्चन मार्क आता है कि अब इस धर्म को आगे कैसे ले जाया जाए। ऐसे मन में बहुत से विचार उत्पन्न होते हैं। उसी समय बौद्ध संगति होती है, बौद्ध संगति में ग्रंथ आते हैं, लेकिन इन ग्रंथों के पहले ही गौतम बुद्ध की मृत्यु के समय ही उनके जो अवशेष थे उनको आठ भागों में बांटकर एक महान आठ स्तूप बनाए जाते हैं, द ग्रेट एट स्टूपा बनाए जाते हैं। और इस प्रकार से हमने एक धर्म को आगे बढ़ाने के लिए एक इंस्टीट्यूशन, एक मोन्यूमेंट, एक बिल्डिंग की नींव रख दी। उसी नींव का प्रतीक है स्तूप। लेकिन जैसा कि आपको मालूम है कि यहां से अभी 2023 के यूपीएससी प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आया था और यहां से दो क्वेश्चन आपको फंसेंगे 2023 के ही प्रीलिम्स में, और मैंने ये पहले भी पढ़ाया है, लेकिन अब मैं आपको थोड़ा वो एडवांस करके पढ़ा रहा हूं। आज के सेशन में हम लोग एमसीक्यू भी देखेंगे और जैसा कि आपको हर एक सेशन में एक आंसर लिखने को देता हूं, आज भी दूंगा। पहले पढ़ाऊंगा, फिर उसके डायमेंशंस दूंगा और फिर आप लिख के सबमिट करेंगे। करेंगे ना? जी हाँ। तो once again everyone, very good evening to all of you, आप सभी का स्वागत है। आइए चलिए डिस्कस करते हैं आगे। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यहाँ पे मैं आपको कुछ, आपको कुछ बहुत ही जरूरी बात बता दूं। भाई आज 17 जुलाई हो चुकी है, ठीक है, और अगर आप यूपीएससी की तैयारी बिल्कुल सीरियस कर रहे हो और अभी लग रहा है आपको कि कॉन्फिडेंस की कमी है, तो कॉन्फिडेंस की कमी तब आती है जब आपका जो प्रिपरेशन है वो एक डायरेक्शन में नहीं चलता, एक अनुशासन में नहीं चलता, ठीक है। अभी हम आपके लिए लेकर आए केवल सेवन ट्रिपल नाइन में ये बैच, जहां पे आपको इतनी सारी क्लासेज, टेस्ट सीरीज, मेंटोरशिप और लाइव आंसर राइटिंग और साथ साथ में टॉपर्स के द्वारा आपको मेंटोरशिप। जी हाँ, यहाँ पे जो टॉपर है वो आपको क्लास में मेंटोरशिप देगा, वो आपको गाइड करेगा how to write the answer. इतने कम प्राइस में ये कहीं भी अवेलेबल नहीं है, but we are going to provide you. Clear है? हाँ, क्योंकि हमें एजुकेशन को डेमो डेमोक्रेटाइज करना है। तो ये आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है। आप इसको यहाँ पे Deepak one कोड यूज करके, पहले प्राइस कुछ और शो करेगा, लेकिन आपको वहां पे कोड यूज करना है Deepak1, और जैसे आप ये कोड यूज करते हैं Deepak1, तुरंत आपको वहां पे डिस्काउंट के साथ में, ठीक है, seven triple nine price show करेगा। आप सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको इसके साथ में Geography Optional चाहिए तो वो भी डिटेल यहाँ पे है, ठीक है। आपको मालूम होना चाहिए कि one out of every three selection in UPSC from Unacademy, और अभी तो आपको मौका मिल रहा है Unacademy के साथ में पढ़ने का केवल सेवन ट्रिपल नाइन में, मतलब Pathfinder के बैच में जुड़ने का केवल सेवन ट्रिपल नाइन में। तो ये बेनिफिट भी आपको यहाँ पे अवेलेबल है। और आप हम लोगों से जुड़ने के लिए ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी, वहां पे पीडीएफ भी लेक्चर का अवेलेबल रहेगा। चलिए बात करते हैं stupa architecture की। Stupa architecture की जब हम बात करते हैं तो इस बार 2023 में एक क्वेश्चन आया है कि स्तूप क्या है, आखिर स्तूप शब्द की उत्पत्ति कहां पे हुई, हमने स्तूप शब्द को देखा कहां पे। तो ऐसे क्वेश्चंस भी हमारे यहाँ पे इस बार एग्जाम में पूछा हुआ है। और स्टेटमेंट यूपीएससी के इतने अच्छे होते हैं कि अच्छे से अच्छे बच्चे उसमें गलती कर बैठते हैं। तो आइए यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले, क्लियर है, सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर में stupa. Stupa were burial mounds, ठीक है, ये क्या है बच्चों, बरियल माउंट्स हैं, मतलब जहां पे मिट्टी के अंदर चीजों को दफन किया जाता है। Prevalent in India from the Vedic period, ये वैदिक पीरियड से इंडिया में प्रिवेलेंट है। इवन अगर देखा जाए तो जो स्तूप शब्द है, ठीक है, ये शब्द जो है फायर कमिंग फ्रॉम अल्टार, ठीक है, अग्निकुंड से जो अग्नि निकलती है, जो हवन की अग्नि निकल रही है, हमने उसके लिए इस शब्द का प्रयोग ऋग्वेद में देखा है। तो जी हां, आप जो बौद्ध धर्म में स्तूप पढ़ने जा रहे हो, इस स्तूप का नाम पहले भी यूज हो चुका है, ये शब्द पहले यूज हो गया है, ऐसी बिल्डिंग जो है वो अब बनेगी।
क्लियर है? और साथ साथ में वैदिक टाइम में जब चीजों को दफन करते थे, उस बरियल माउंड को लेकर एक खास शब्द प्रचलित था, उसे भी स्तूप कहते थे। ठीक है, वहीं पे एशिया में हमगोड़ा नाम मिलता है। आजकल इंडिया में बहुत से माउंटेन पे आप जाओगे घूमने तो वहां पे होटल में भी अलग अलग लोगों ने पगोड़ा टाइप के ऐसे माउंट स्तूप टाइप के डिजाइन के लोगों के रहने के लिए बना रखे हैं। लेकिन अगर ओरिजिनली देखा जाए तो स्तूप क्या है, एक बरियल माउंट है। क्लियर है जी हाँ, stupa is a burial mound. Are you getting my point? क्या आप कनेक्ट कर रहे हैं मुझसे? तो ये तो रही बात स्तूप शब्द की, मुझे लग रहा है आपको यहां तक क्लियर हो गया होगा। अभी हम इसके इस पार्ट पे भी आएंगे, एक एक करके देखते हैं। फिर नेक्स्ट आता है architecture. Stupa consist of cylindrical drum. Stupa में आपको एक सिलिंड्रिकल ड्रम देखने को मिलेगा with a circular and and harmika and chhatra. ये देखिए आप, ये आपको एक अंड देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये और ये आपका क्या हो जाएगा, सिलिंड्रिकल ड्रम हो जाएगा। ये आपकी हर्मिका है, ये वाला भाग हर्मिका है और ये आपका छत्र है। इस प्रकार से स्तूप का निर्माण होता है। क्लियर है? अब इसमें सबसे पहले ये जो लिखा हुआ है जिसे हम हेमिस्फेरिकल माउंट कहते हैं, अंडा कुछ लोग बोलेंगे, वैसे ये शुद्ध में अंड ही बोला जाता है। इसका मतलब hemispherical mound symbolic of the mound of dirt, dirt means जाता था। क्लियर है जी? ओके, दफन कर दिया जाता था। और जब इन्हें दफन किया जाता था, ठीक है, हाँ, जब इनको दफन किया जाता था तो दफन करके तो उसी से शब्द आया है आपका स्तूप। तो यहां पे भी जो अंड है उसे हम हेमिस्फेरिकल माउंड कहते हैं, जो एक माउंड ऑफ क्ले है, use to cover Buddha's remains, जिसे गौतम बुद्ध के रिमेन्स को कवर करने के लिए बनाया गया है, मतलब सॉरी रिमेन्स को कवर करने के लिए बनाया जाता है। In many stupa actual relics were use, और कई स्तूप में तो एक्चुअल में रिलिक्स यूज हुए। रिलिक्स मतलब जब एक व्यक्ति को चिता जला दी जाती है, ठीक है, हाँ, अंतिम क्रिया कर दी जाती है, तो शव के जलने के बाद में जो अवशेष बचते हैं, रिलिक्स, ठीक है, उन अवशेषों पे भी कई स्तूप बने हैं। तो बेसिकली बच्चों याद रखेंगे, जो स्तूप होते थे वो एक तो रिलिक्स पे तो बनते थे, लेकिन रिलिक्स के साथ में, ठीक है, रिलिक्स के साथ में हम जो यूटेंसिल्स यूज करते थे या जो रिमेन्स, ठीक है, यूटेंसिल्स मतलब हम नहीं, utensils used by saint monks, ठीक है, जो संत महात्मा जो मॉन्क्स थे उनके द्वारा, उनके द्वारा जो बर्तन यूज किए जाते थे, उनके पहनने के जो खड़ाव आपने देखा होगा, वो स्लीपर्स जो पहनते थे, ऐसे उनके बर्तन, उनके भिक्षा पात्र, इन चीजों के ऊपर भी स्तूप का निर्माण हुआ है। तो दोनों तरह के स्तूप के निर्माण आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। The relic chamber buried deep inside the and is called tabena. Actual में अगर आप देखोगे तो ऐसे आपका बेस है, ठीक है, लेट मी क्लियर, ये आपका बेस है, ये धरती है, इस धरती एक्चुअल में रिलिक्स है, ठीक है, हाँ, और इसी तबेना, इसी रिलिक्स से बिल्कुल ऊपर, अंड के ऊपर यहां पर एक ऐसे, ठीक है, ब्लॉक में हर्मिका बना दी गई, चारों तरफ से घेर दिया गया, हर्मिका बनाई गई। यष्टि मतलब एक दंड था, उसमें तीन छतरी बनाई गई, इसे कहते हैं छतरी। क्लियर है, ये छतरी हो गई, ये हर्मिका हो गई, ये आपका जो वो इलाका है, ठीक है, जिसे दफनाया गया है जहां पर रिलिक्स को, तो यहां से इसका सीधे, तो इसीलिए हर्मिका जो थी, हर्मिका बिल्कुल माउंड के ऊपर, हर्मिका उतनी दूरी में बनाई जाती थी जितनी दूरी में माउंड होता था। एक्चुअल में रिमेन्स को ढकने के लिए जितनी दूरी में मिट्टी से उसको ढका जाता था, उतने ही ऊपर आपको हर्मिका मिलेगी। इसीलिए हर्मिका को मोस्ट सेक्रेड प्लेस माना गया है, ठीक है, स्तूपा में। लिख लीजिए, मोस्ट सेक्रेड प्लेस माना गया स्तूपा में, ठीक है। हाँ, वीडियो रुक रहा है ज्यादा, अब भी रुक रहा है। मानसी, अगर आपको इससे अच्छी क्लास मिल जाए, मतलब अच्छी तो मिल सकती है ऑनलाइन में, तो आप ढूंढ लीजिएगा, no need to worry about it बेटा, ठीक है, हाँ, घबराइए मत, कोई समस्या नहीं होगी। चलो अभी क्लियर होगा, अभी थोड़ा देखते हैं, इंटरनेट का तो इशू नहीं है शायद, लैपटॉप का फिर से इशू है, ठीक है, चलो आगे देखते हैं। तो ये आपका मोस्ट सेक्रेड प्लेस हो गया, हर्मिका हो गई, छतरी हो गई, ये तबेना जहां पे रिलिक्स हो गया, ये चबूतरा बनता था ऐसे, इसे हम मेधी कहते थे, ठीक है, मेधी मतलब टेरेस टाइप का, ठीक है। इस चबूतरे के ऊपर ऐसे अंड बना रहता था और इसके किनारे किनारे सीढ़ियां होती थी, तो स्टूपा के किनारे किनारे ऐसे अगर आप देखोगे तो सीढ़ियां रहेंगी ऐसे, और ये जो सीढ़ियां बनाई जाती थी चारों तरफ घे, गोल घेरा, इसे लोग वेदिका कहते हैं, ठीक है। और ये जो वेदिका होती थी तीन लाइन में, बेसिकली वेदिका जो होती थी वो ऐसे बनी होती थी, ऐसे। इसके बीच में अगर आप देखोगे तीन गैप मिलेगा, वन टू थ्री। तो ये जो तीन गैप होते थे वेदिका में, सूची कहते थे इन्हें। तो इसमें तीन गैप है, सूची है, और ऊपर की ओर भी स्तूप के किनारे किनारे एक रेलिंग वेदिका मिली हुई है। तो वेदिका दो जगह पे थी, और लोग जो थे वो दो जगह पे परिक्रमा करते थे, क्योंकि ये जो रिमेन्स है, रिलिक्स है, इसी को सेक्रेड माना जाता था। तबेना की परिक्रमा होती थी, सरकमबुलेटरी जो स्पेस है वो नीचे भी होता था, ऊपर भी होता था, ठीक है। हाँ, नीचे भी होता था, ऊपर भी होता था। और वहीं पे अगर इसके डोर की मैं बात करूं, अगर मैं इसके डोर की बात करूं, ठीक है, इसके डोर की बात करूं तो ये देखिए, इसके डोर जो है तोरण, ऐसे दरवाजे बनाए जाते थे तोरण के, क्लियर है, ये तोरण बनाए जाते थे, ऐसे इनके गेटवेज होते थे, ओके, यस, ऐसे गेटवेज होते थे। तो ये आपका स्तूप का पूरा डिजाइन जो मैंने आपको बताया, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, इट इज मेंशन्ड हियर, ठीक है जी हाँ, और बहुत अच्छे से यहाँ पे क्लियर क्लियरली मेंशन है, ठीक है जी। देखेंगे यहाँ पे over time, over time this hemispherical mound has taken on even grander symbolic association, the mountain home of the god at the center of the universe. बोला जाता है एक समय बाद ये जो आपका पूरा स्तूप है इसे लोगों ने mountain home of the god at the centre of universe, ब्रह्मांड के मध्य में ईश्वर का घर, ऐसा लोगों ने माना। और ईश्वर के घर के रूप में हर्मिका जो है ये सबसे ज्यादा प्रसिद्ध स्थान माना गया है। क्लियर, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है square railing on the top of the mound और fence that surrounded the mound of dirt, ठीक है, the surrounded the mound of dirt, let me clear, ये दिख रहा है आपको, ये इसके ऊपर बना हुआ है, ये ये डिनोट करता था नीचे माउंड इतना ही आपको मिलेगा, इतना ही माउंड मिलेगा, क्लियर है। और इसी के ऊपर लोगों ने हर्मिका बनाई है, मतलब हर्मिका बनाई जाती थी, that's why her Harmika known as the sacred burial site.
क्लियर है? जी हाँ, इसीलिए इसे सेक्रेड बरियल साइट कहा जाता था। नेक्स्ट, छत्र जो है, ठीक है, छत्र जो है तो central pillar supporting a triple umbrella form. Clear है? ये आप देखेंगे तीन अम्ब्रेला मिलेंगे, ये तीनों अम्ब्रेला जो हैं ये त्रिरत्न को शो करते हैं, मतलब बुद्धा, धम्मा और संघा। कहने का मतलब बुद्ध, गौतम बुद्ध की शिक्षा, ठीक है, तो बुद्ध मतलब गौतम बुद्ध, ठीक है, धम्म मतलब धर्म, धर्म मतलब गौतम बुद्ध की टीचिंग्स को, ठीक है, संघ group of monks and nuns, monks and nuns, ठीक है, तो बुद्ध की टीचिंग को संघ के माध्यम से लोगों में फैलाना, यही त्रिरत्न है, ठीक है। और ये त्रिरत्न शो करता है ये छत्र, ये जो ऊपर की छतरी है छत्र, यही त्रिरत्न शो करता है। नेक्स्ट अगर आप देखेंगे तो बोला जाता है कि इसी वॉल के किनारे आप देखेंगे डेकोरेटेड गेटवेज होते थे, ये देखिए, और यहां पे थ्री हॉरिजॉन्टल स्टोन बार्स होते थे, ये देखिए दिख रहा है, जैसे अभी गेट मैंने आपको बना के बताया था, ऐसे अगर आप देखोगे तो गेट, चार गेट बनाए जाते थे, ठीक है, चारों तरफ से इसकी एंट्री दी जाती थी। और कभी-कभी कुछ गेट के पास में पिलर भी देखने को मिले, ठीक है, पिलर देखने को मिले। अब अगर, अब अगर यहां तक क्लियर हुआ, ठीक है, तो दो पॉइंट और देख लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूं क्या-क्या चीजें थी, आप एक बार माइंड में रिकॉल करना कि आपको मालूम है। ये सर्कुलर टेरेस, ये देखिए, ये सर्कल में सर्कुलर टेरेस, इसे मेधी कहा जाता था, जो ऊपर ऊंचाई पे बना हुआ है, इसको बहुत अच्छे से आप यहां देख सकते हो, दिख रहा है आपको? तो ये देखिए नीचे ये तीन लाइन गई है, तो ये जो तीन लाइन है ना, ये जो गैप क्रिएट करे इसे सूची कहते थे, सूची। ये रेलिंग जो है वेदिका है, ऊपर देखेंगे यहाँ पे भी तीन लाइन है, यहाँ भी सूची है, और ये ऊपर की ओर ये जो ऊपर टेरेस बनाया गया है गोल, इसे मेधी कहते थे। तो यहाँ पे एक बार फिर से देख लो, ये छतरी हो गई, बुद्धा धम्मा संघा, बुद्धा धम्मा संघा, ये हर्मिका हो गई, मोस्ट सेक्रेड, ठीक है, ये आपका गेटवे हो गया तोरण, ये हेमिस्फेरिकल माउंट मतलब अंड और उठा हुआ चबूतरा मेधी, क्लियर है, और इसके किनारे ये रेलिंग वेदिका, रेलिंग के बीच का गैप सूची।
ये पूरा का पूरा आर्किटेक्चर होता था। क्लियर है? ये पूरा का पूरा आर्किटेक्चर होता था। क्लियर? चलिए अब बात करते हैं मटेरियल की, ये कौन सा मटेरियल यूज करते थे। अच्छा, यहां पे देखेंगे सरकम प्रदक्षिणा पथ, ये भी होता था, ये भी होता था, ठीक है। ऊपर भी लोग प्रदक्षिणा करते थे, नीचे भी करते थे। तो ये जो सर्कुलर टेरेस है मेदी, वहां पे भी लोग परिक्रमा करते हैं ना हमारे मंदिरों के, ऐसे स्तूप की परिक्रमा करते, नीचे भी करते थे। अच्छा, मटेरियल कौन सा यूज हुआ तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले मिट्टी से, केवल मिट्टी से माउंट कर दिया जाता था। मिट्टी के ऊपर अनबर्न्ड ब्रिक लगाया जाता था। अनबर्न्ड मतलब कच्ची ईंटें, तो कच्ची ईंटें ऐसे सजा दी गई, उसके ऊपर ऐसे कच्ची ईंटें सजा दी गई ऐसे, और कच्ची ईंटों के ऊपर बर्न्ट ब्रिक, ठीक है, बर्न्ट ब्रिक का प्रयोग हुआ। और बर्न्ट ब्रिक जब नहीं था उसके पहले स्टोन, और कभी कभी ऊपर स्टोन्स का प्रयोग हुआ, पत्थर। तो अगर आप देखोगे तीन लेयर है, पहले माउंड ऑफ क्ले, मिट्टी का माउंड है, ये पहला स्टेप है। दूसरे स्टेप में अनबर्न्ड ब्रिक है, क्लियर है। तीसरे स्टेप में बर्न्ट ब्रिक है, और कभी कभी लोग स्टोन का प्रयोग करते थे, स्टोन का, ठीक है। और जो बाहर बाहर मेदी थी या जो वेदिका है या जो तोरण है, इनिशियली ये इनिशियली ये वुडन होते थे। वुडन मतलब लकड़ी के बने थे, इसलिए ये हमें पुराने मिले नहीं है कई जगह पे, ठीक है। वुडन होते थे, लकड़ी के होते थे। आगे समझ में जी, देखिए यहां लिखा हुआ है Medi and Toran were decorated with the wooden sculptures. और वुडन स्कल्पचर भी बनाए जाते थे, मूर्तियां बनाई जाती थी लकड़ी की, इसीलिए उसके साक्ष्य हमें मिले नहीं हैं। ओके, तो मटेरियल यूज मालूम चल गया। दूसरी सबसे खास बात, स्तूप अंदर से खाली नहीं होता था, ये भरतू होता था। अंदर अनबर्न्ड ब्रिक से पूरा इसको बनाया गया था, उसके ऊपर से बर्न्ड ब्रिक था, ये पूरा एक ठोस था, ये सॉलिड है, ये अंदर से आपको खाली नहीं दिखेगा। क्लियर? चलिए, थैंक यू सो मच. आगे बढ़ते हैं। ये देखो, अब अगर मैं इनके स्तूप के बारे में देखता हूं तो मुझे चार चीजें और मिलती हैं। पहली चीज मिलती है प्लेस ऑफ वेनरेशन, मतलब लोगों ने धीरे धीरे स्तूप के पास में वर्शिप स्टार्ट किया, और खासकर स्तूप के पास में जो पिलर्स मिले, जैसे ये तोरण है, तोरण के पास ये पिलर है, ठीक है, और पिलर के पास में वर्शिप, वहीं पे अगर हम लोग देखेंगे तो एक एक्सिस मुंडी स्तूप को धीरे धीरे एक्सिस मुंडी के बारे में बताया गया। एक्सिस मुंडी क्या है? अर्थ और हेवन के बीच में जो कनेक्शन स्टैब्लिश करता है विद द गॉड, वो एक्सिस मुंडी है। ठीक है, तो यहां पे हेवन है और ये अर्थ है, इन दोनों के बीच का जो प्लेस है जहां पे ईश्वर निवास कभी-कभी करते हैं, जैसे यक्ष यक्षिणी सुना होगा, कभी-कभी लोग यक्ष और यक्षिणी यहीं पे निवास करते हैं। इसीलिए अगर आप यक्ष यक्षिणियों की असली मंत्र की पूजा करें तो आपको मन चाहा चीज मिल सकता है, ये सिद्धि होती है आज भी। खैर इस पे नहीं जाऊंगा मैं, बस इसे एक्सिस मुंडी कहते हैं। तो स्तूपा धीरे धीरे वह प्लेस हासिल एक्सिस मुंडी के रूप में जाने लगा, मतलब the place between earth and heaven which connect the earth from heaven. ठीक है, स्वर्ग का द्वार भाई साहब यहीं से आपको मिलेगा। क्लियर जी। नेक्स्ट है आपका परिनिब्बाना। Parinibbana is a word use for the word Mahaparinirvana. Mahaparinirvana जो बच्चे नए हैं उनके लिए मैं बता दूं, जिन्होंने बुद्धिज्म नहीं पढ़ा है, जब गौतम बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ उसके बाद वो पावा में बीमार हुए और कुशीनगर जाकर, कुशीनारा में जाकर उन्होंने अपने शरीर को त्यागा। इस घटना को महापरिनिर्वाण कहते हैं। तो स्तूपा जो है that was the symbolic representation of Mahaparinirvana. ठीक है, क्लियर है। ये सिंबॉलिक, सिंबॉलिकली प्रेजेंट करता है महापरिनिर्वाण को। तो गौतम बुद्ध के इस संसार से त्यागने की घटना को महापरिनिर्वाण कहते हैं, और वही महापरिनिर्वाण जो है उसके सिंबल के रूप में स्तूप का प्रयोग किया जाता है, जिसके लिए हमें शब्द मिलता है परिनिब्बना, निब्बाना। क्लियर। नेक्स्ट आप यहां पे देखेंगे रिपोजिटरी ऑफ रिलिक्स। ठीक है, इसी स्तूप में आपको जो रिलिक्स हैं, ठीक है, उनके, उनको यहां पे रखा गया। आपको मैंने बताया स्तूप में या तो रिलिक्स पे बने हुए हैं जो रिमेन्स हैं, या तो यूटेंसिल्स, ठीक है, यूज्ड बाय द मॉन्क्स, इनके ऊपर बनाए गए हैं। क्लियर है अभी? ठीक है, अभी बफर तो नहीं हो रहा है? बताओ। अभी हमने आर्किटेक्चर खत्म किया, एक परिचय खत्म किया इस स्तूप का, बहुत फास्ट पढ़ा के। क्लियर हुआ यहां तक जी?
समझ रहे हैं आप? जी हाँ, अनबर्न केवल इंटरनल था, बाहर होता तो स्तूप बचता ही नहीं ना बेटा, कॉमन सेंस। <laughs> ठीक है जी, चलो अच्छी बात है, क्लियर है। चलो आगे चलते हैं। अब आगे आते हैं अर्ली स्टूपा पे। According to Buddhist text Mahaparinirvana Sutra, एक बुद्धिस्ट लिटरेचर है महापरिनिर्वाण सूत्र। अब ऐसी लिटरेचर पूछ लिए जाते एग्जाम में तो आपको लगता है यार तो पढ़ा ही नहीं, अरे ये देखो ना बुद्धिस्ट लिटरेचर है महापरिनिर्वाण सूत्र। बोला जाता है गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके रिमेन्स को आठ भागों में डिवाइड करके आठ महान राजाओं को बांटा गया और आठ महान राजाओं ने उसके ऊपर स्तूप का निर्माण करवाया। ठीक है, वो आठ कौन से थे देखो, राजगृह, वैशाली, मगध, अजातशत्रु राजगृह, वैशाली, लिच्छवी, कपिलवस्तु, शाक्य क्लैन, अलकप्पा, रामग्रामा, पावा, कुशीनगर और बेतपीड़ा के ब्राह्मणों को दिया गया था, इनके ब्राह्मणों को। क्लियर है? ये आठ वो जगह हैं, यहां दिख रहा है गौतम बुद्ध का खुद का क्षेत्र, शाक्य यहीं से थे, इनका जो ननिहाल था कोलिया, मतलब गौतम बुद्ध की माता कोलिया से थी। ठीक है, तो देखेंगे शाक्य, कोलिया, मौर्या, मल्ल, लिच्छवी, वैशाली, दिख रहा है आपको मगध, राजगृह, ठीक है, हाँ, कुशीनारा। इस प्रकार से क्या हुआ, इस प्रकार से क्या हुआ, ये आठ भागों में स्तूप यहाँ पे बनाए गए, ये एट great stupa है। क्लियर है? हाँ, और इन आठ महास्तूपों में से हमें दो स्तूप देखने को मिलते हैं। पहला पिपरहवा स्तूप जो सिद्धार्थनगर यूपी में है, गोरखपुर के पास में, और दूसरा वैशाली स्तूप। हमने ये पाया है कि जो आठ महास्तूप जो कि एक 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 ग्रंथ बता रहा है, एक लिटरेचर बता रहा है, एक किताब में मेंशन है, लेकिन जब हमने उसको फाइंड आउट किया तो हमें केवल दो मिले, पिपरहवा और वैशाली। तो बोला जाता है पिपरहवा और जो वैशाली है ये उन्हीं के आठ ओरिजिनल स्तूप के ही भाग हैं। पिपरहवा स्तूप को खोजा था विलियम क्लैक्सटन पेपे ने 1898 में, ठीक है। और according to Buddhist text Avadha Sutra या अशोक वादन भी बोलते हैं, अशोक वादन, ठीक है, Ashoka opened eight original stupa. Ashok ने इन आठ ओरिजिनल स्तूपों को क्या किया, ओपन किया, और इसको ओपन करने के बाद में इसके रिमेन्स को बांटकर चौरासी हजार स्तूप बनाए। क्या ये बहुत ज्यादा नंबर है? क्या ये नंबर बहुत ज्यादा है? लोग इसीलिए कहते हैं यहां तो एग्जैगरेशन है, हो सकता है, लेकिन ये बात भी सही है कि अशोक ने स्तूप का निर्माण कराया था। चौरासी हजार नहीं हो सकते, लेकिन फिर भी स्तूप के निर्माण अशोक ने करवाए थे। ठीक है, तो ये हमें यहां पे मिलता है, इस ग्रंथ से पता चलता है। Ashoka was a follower of Shaivism. Ashok पहले, अब ये बहुत डिबेट भी इसमें, अशोक पहले शैव धर्म को मानता था, फिर अशोक ने अपने भाई के बेटे को देखा कि उसने बौद्ध धर्म स्वीकार किया, बहुत ही कम उम्र में वह बौद्ध सन्यासी हो गया। तो जब वो जा रहा था महल छोड़ के तो अशोक खिड़की से देख रहे थे, काफी प्रभावित हुए। अशोक थोड़ा सा बौद्ध धर्म की ओर आकर्षित हुए, अशोक बौद्ध धर्म में उपासक बन गए क्योंकि ये गृहस्थ थे। फिर अशोक ने कलिंग पे आक्रमण किया, कलिंग में हत्याएं की, और हत्याएं करने के बाद में जब इतना खून और हत्या, ये हिंसा वगैरह देखा तो अशोक का मन हमेशा के लिए क्या हो गया, दुखी हुआ। उस दुखी मन के बाद में अशोक ने पूर्ण रूप से बुद्धिज्म को स्वीकार कर लिया। तो ये बात भी सही है कि अशोक ने जब अटैक किया था उसके पहले वो बौद्ध धर्म की ओर कहीं ना कहीं आकर्षित थे और बौद्ध क्रियाकलापों में लग गए थे। ठीक है, वरना फिर ऐसे कहा जाता है, कहानी क्या कहती है कि अशोक ने कलिंग के बाद में इसको त्यागा, उसके पहले अशोक क्या थे, शैव थे, इसलिए हिंसक थे। ऐसा नहीं है। ठीक है, हाँ, तो ये पॉइंट हमें यहाँ देखने को मिलता है। बाद में बोला जाता है embraced Buddhism, Ashoka was converted into Buddhism by Moggaliputta Tissa, Nirgrantha, Moggaliputta Tissa, ऐसे बहुत सारे नाम मिलते हैं, नाम आपसे नहीं पूछने वाला। चलिए खैर अब आगे चलते हैं। अशोक ने कहां कहां पे कौन कौन सी स्तूप बनवाए, तो यहां पे देखेंगे आप प्रोमिनेंट अशोका के जो स्तूप है उसमें तक्षशिला, ये धर्मराजिका स्तूप, मतलब तक्षशिला और सारनाथ, इन दोनों को धर्मराजिका स्तूप कहते हैं। दूसरा काशी, मतलब तीसरा काशी, भरूच सतना एमपी में चौथा, सांची में तीन स्तूप है, तीन में से एक इन्होंने बनवाया था, दो अग्निमित्र ने बनवाए थे, लिख लीजिए। ठीक है, सांची में एक अशोक ने बनवाया था और उसके साथ में उसके साथ में दो अग्निमित्र ने बनवाए थे। क्लियर है, अग्निमित्र ने। ठीक है, ये रायसेन डिस्ट्रिक्ट एमपी में है। इसी सांची स्तूप को महास्तूप कहा जाता है।
क्लियर है? इसे महास्तूप, जो अशोक वाला स्तूप उसे महास्तूप कहा जाता है। अमरावती में गुंटूर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश, यहां पे स्तूप बनाए। तो अगर आप देखोगे तक्षशिला, क्या भारत का वह बिल्कुल पश्चिमी भाग है, तक्षशिला वहां बनाया। सारनाथ जहां पे उपदेश दिया वहां बनाया, ठीक है। काशी, काशी आपके सारनाथ के बगल में ये काशी, काशी में भी बना। भरूच, ठीक है, Satna MP, Sanchi Raisen district MP, Amravati Guntur district. इस प्रकार से इतने मुख्य स्तूप जो हैं जिनकी खुद की स्थापना अशोक ने करवाई थी। क्लियर है? अमरावती बिल्कुल दक्षिण में आप देखिएगा, ठीक है। लेकिन आपको सबसे बड़ी बात बता दूं, ये जितने भी स्तूप बने हैं, ठीक है, यह सब व्यापारिक मार्ग पे बने हैं, नियर द ट्रेडिंग सेंटर, ठीक है, हाँ, नियर ट्रेडिंग सेंटर, मतलब ऐसा नहीं है काशी ट्रेडिंग सेंटर था तो काशी के पास में, काशी के बाहर एक काशी के पास में सारनाथ में मिलेगा। तक्षशिला ट्रेडिंग सेंटर तो तक्षशिला शहर में नहीं मिलेगा, उससे बाहर मिलेगा। भरूच, ठीक है, विदिशा आपने देखा होगा, विदिशा ट्रेडिंग सेंटर था तो वहां से आप देखोगे सांची और उसके आगे भरूच। और अमरावती तो गुंटूर ट्रेडिंग सेंटर था, अमरावती से बाहर मिला हुआ है। तो जो उस समय के ancient टाइम के फेमस ट्रेडिंग सेंटर थे उनके बाहर की ओर आपको स्तूप देखने को मिलेंगे। और चैत्य विहार भी बनाए गए हैं वहीं पे। क्लियर है? बताइए, क्लियर है यहां तक? चलिए, उसके बाद फिर चाइनीज ट्रेवलर ने आके हमारे यूपीएससी का सिलेबस बढ़ा दिया। अब ये आते हैं, कहते हैं, वेन सांग ने अपनी किताब में बोला है कि मैं जब भारत आया तो मैंने बंगाल के ताम्रलिप्ति जो पोर्ट है, बंदरगाह है, वहां पे बंगाल के ताम्रलिप्ति में हमने अशोक के द्वारा बनाया गया, हमने स्तूप देखा है। लेकिन भाई साहब हमने सिलेबस में नहीं शामिल किया, हमने इनको आगे नोट में कर दिया है, ठीक है, हाँ, बहुत ज्यादा सिलेबस में शामिल नहीं किया, इनको नोट में कर दिया है। अब आते हैं हम स्तूप में, तो सांची, सांची, भरूच और अमरावती, इन तीनों पे हम लोग डिस्कशन करेंगे जो कि इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करते हैं सांची स्तूप की। सांची स्तूप जो है इसे महास्तूप के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, हाँ। Sanchi stupa was discovered by General Taylor in 1818। 1818 में जनरल टेलर ने सांची स्तूप जो था उसकी खोज की थी। 1888 में मेजर कॉल ने सांची स्तूप के आसपास के जंगलों को जब साफ किया तो वहां पे उनको गिरे हुए तोरण मिले। तोरण मतलब समझते हैं वो द्वार, ये, ठीक है, तोरण द्वार मिले। क्लियर है, हाँ। और उनको उन्होंने वहां पे स्टैब्लिश किया। According to sir John Marshall, sir John Marshall का कहना यह है कि main stupa was built by Ashoka originally in bricks.
जो मेन स्तूपा था उसे अशोक के द्वारा ब्रिक में बनाया गया था। और वहीं पे अगर हम बुद्धिस्ट टेक्स्ट की बात करें तो बोला जाता है कि अशोक ने इसको बोला था और फिर अशोक की पत्नी क्वीन देवी ने इसको बनवाया था। ठीक है, क्वीन देवी उस समय विदिशा के व्यापारी की बेटी थी। आपने गिल्ड या श्रेणी सुना होगा, ancient टाइम में गिल्ड मतलब श्रेणी व्यापारियों के समूह के लिए यूज किया जाता था। तो हमारे यहाँ व्यापारियों ने बहुत सारे विहार बनाए हैं, बहुत सारे चैत्य बनाए हैं, बहुत से स्तूप बनाए हैं, मंदिर बहुत से बनाए हैं। इसी प्रकार से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्वीन देवी के को कहने पर आदेश किसका था? अशोक का, बनवाया उनकी पत्नी क्वीन देवी ने, ठीक है, राजकुमारी देवी ने, और इसका निर्माण कराया गया। और यह एक विदिशा के मर्चेंट व्यापारी की बेटी थी। She was born at Sanchi and Sanchi was place of her marriage with Ashoka. इनका जन्म सांची में हुआ था और सांची ही इनकी मैरिज का प्लेस है। क्लियर है? तो याद रखेंगे, जिस प्रकार से लोगों ने ताजमहल को अपने प्रेम की निशानी के रूप में, वैसे यहाँ सांची बना दिया गया है, मतलब स्तूप बना दिया गया है। आप देखेंगे अशोक का ये जो महास्तूप है, ये लिटरेचर कहता है वाज डिस्ट्रॉयड बाय पुष्यमित्र शुंग। यहां पे लिख लेंगे ओनली मेंशन्ड इन लिटरेचर, ठीक है, नो आर्कियोलॉजिकल, ठीक है, एविडेंस फाउंड। हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं मिले, केवल बुद्धिस्ट लिटरेचर ने बोला कि जो पुष्यमित्र शुंग थे उन्होंने इस महास्तूप को डिस्ट्रॉय किया, ठीक है। लेकिन अगर आर्कियोलॉजिकल सोर्स की बात करें तो ऐसा नहीं मिला है। इवन ये मिला है कि अग्निमित्र ने इसको फिर से और बड़ा बनाया था, बृहद बनाया था, और साथ में उसके पास में दो और स्तूप बनाए। एक अगला क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है कि अशोक के जो स्तूप हैं सांची में, जो महास्तूप है, बच्चों में कंफ्यूजन होता है क्योंकि इसका नाम महास्तूप है, तो बच्चों को क्या लगता, अच्छा ये गौतम बुद्ध के रिमेन्स पे बना होगा। नहीं, ये जो सांची का महास्तूप है ये गौतम बुद्ध के रिमेन्स पे नहीं है। सांची का महास्तूप गौतम बुद्ध के दो शिष्य, जब गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश दिया, आपको मालूम है गौतम बुद्ध का जो पूरा, अभी मैं प्लस क्लास में पढ़ा के आ रहा हूं, गौतम बुद्ध गया से, ठीक है, पहले बोध गया में थे, बोध गया से आठ दिन के लिए गया गए, गया में पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान मिला, ज्ञान मिलने के बाद सारनाथ आए, सारनाथ से काशी गए, काशी से सारनाथ आए, सारनाथ से उरुवेला गए, उरुवेला से फिर राजगृह गए, फिर राजगृह में उनको ये दो शिष्य मिले, वैसे चार मिले थे।
ठीक है, उसमें एक उपाली और अभय दो और थे। तो सारिपुत्र, महामोगल्लन, उपाली और अभय, ये चार शिष्य इनको राजगृह में मिले। और इनमें से ये जो दो शिष्य हैं सारिपुत्र और महामोगल्लन, यह गौतम बुद्ध के सबसे करीब थे। सारिपुत्र जो हैं, ठीक है, और महामोगल्लन, इन्हीं के ऊपर सांची का महास्तूप बना है। ठीक है, सारिपुत्र जो है चीफ डिसाइपल थे बुद्ध के, और ऐसा माना जाता है कि गौतम बुद्ध दिल से इन्हें अपना सक्सेसर बनाना चाहते थे। लेकिन लेकिन महामोगल्लन भी इनको प्रोमिनेंट डिसाइपल थे, लेकिन ऐसा माना जाता है कि they both died during the life of life time of Buddha. लेकिन दोनों लोगों की मृत्यु जब गौतम बुद्ध जीवित थे तभी हो गई। इसलिए गौतम बुद्ध ने भी जब अंतिम समय था उनका कुशीनारा में, उन्होंने किसी को भी अपना सक्सेसर नहीं बताया। क्लियर है? जी हाँ। आगे देखेंगे, Sanchi stupa was extracted by Alexander Cunningham. और वही जो सांची स्तूप था उसकी खुदाई जो की वो अलेक्जेंडर कनिंघम ने और फ्रेडरिक मैसी ने की थी 1870 में। देख रहे हो आप, अंग्रेजों ने, और अंग्रेज चोर तो होते ही हैं, तुरंत हमारे यहाँ पे जो बोन रिमेन्स थे, ठीक है, और बाकी जो रेलिंग ट्रॉफीज थी, जो रेलिंग थी, इन सभी को उठाकर ब्रिटेन ले गए और ब्रिटेन ले जाकर विक्टोरिया एल्बर्ट म्यूजियम लंदन को बेच दिया। ठीक है, और जब इसको बेचा तो हमारी भारत सरकार ने बोला ठीक है चले गए हो, मान लो ठाकुर तो गए हो, ऐसे गए हो, लेकिन श्रीलंका ने सीरियस लिया और श्रीलंका की महाबोधि सोसाइटी ने 1947 में इसको लंदन से परचेज करके, ये तो वही बात हो गई ना, हमसे चोरी करके ले जाओ, हम खुद ही पैसा दे के लाए। अब ये लंदन से लेकर आए, उसके कुछ साल बाद हम लोग इसे श्रीलंका से लेकर आए और हमने इसको सांची में चैत्यगिरी बिहार बना के एक म्यूजियम बना के वहीं पर रख दिया। देख रहे हो कैसे ये दो चोर जो थे, ऐसे बोलना सही नहीं होगा, अलेक्जेंडर कनिंघम के लिए तो ये शब्द नहीं अच्छा आपको लगता, मेसी के लिए अच्छा लगता है, क्योंकि मेसी सच में, अगर मैंने तो इतिहास ऑप्शनल भी पढ़ाया पढ़ा है, बहुत लंबे समय तक मेरा ऑप्शनल रहा है, तो यह व्यक्ति केवल भौतिकतावादी था, ओरिजिनल में ब्रिटिश था मान लो, इसने चोरी करके कई चीजें बेची हैं, उनमें से हम इसको वापस लाकर अपने यहाँ पे चैत्यगिरी, आज आपको ये चैत्यगिरी बिहार में देखने को मिलेगा। वैसे ही सुंग किंग, मतलब उस मित्र सुंग के बेटे अग्निमित्र ने दो नए स्तूप बनवाए थे सांची में। इस प्रकार से सांची में टोटल तीन स्तूप हैं। सांची जो है इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को के द्वारा 1989 में डिक्लेयर किया गया। 1989 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में डिक्लेयर हुई। क्लियर?
चलो अब आ जाते हैं भरूत स्तूप। भरूत स्तूप जो है ना, ये भी सांची में है लेकिन सतना में है, ठीक है। It was discovered by Alexander Cunningham in 1873। At present stupa exist only fragment, मतलब ये पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया है और अभी ये टुकड़ों में है, फ्रेगमेंट में है, क्लियर, टुकड़ों में है। और remains of stupa located at museum at Kolkata, Varanasi, Satna and London. देखो ये ये लिख रहा है, ये आपको म्यूजियम में रखा हुआ है। ये देखिए इसकी वेदिकाएं, रेलिंग कैसे रखी हुई है, तोरण कैसे रखा हुआ है। तो ये रिमेन्स में है और अभी आपको ये चार जगह के म्यूजियम में देखने को मिलेगा, कोलकाता, वाराणसी, सतना, लंदन, ठीक है, यहां पे आपको देखने को ये मिलेगा। क्लियर है? हाँ। This stupa was built by brick, ये स्तूप ब्रिक के द्वारा, मतलब ब्रिक से बनाए गए थे। और on one of the toran an inscription of Shunga king Dhanabhuti. तो याद रखेंगे भरूत स्तूप में शुंग राजा धानभूति का एक इंस्क्रिप्शन मिलता है। इट मींस कि धानभूति ने इस स्तूप के तोरण का निर्माण करवाया, ठीक है। जो तोरण थे उसको बाद में धानभूति ने बनवाया था। क्लियर? हाँ, आगे देखेंगे अमरावती स्तूप। मैंने लास्ट ईयर आपको पढ़ाया था ना, ये अब इस बार 2023 में आया था क्वेश्चन। देखो वॉल्टर एलियट, इसी क्लास से 2023 में दो क्वेश्चन आए। मेरी पुरानी सीरीज में दोनों चीजें मैंने डिस्कस की हैं। बस आज की सीरीज में मैं थोड़ा एडवांस जाने वाला हूं, कैसे मैं आपको बताता हूं। ये I am going to discuss much in detail, बस आगे 10 मिनट और है, लेकिन मैं आपको बहुत अच्छे से पॉइंट कवर कराऊंगा, ठीक है, ताकि स्तूप से कोई भी क्वेश्चन आए तो you are able to solve the question, ठीक है। चलो देखो, अमरावती स्तूप जो है ये गुंटूर में है, आंध्र प्रदेश में। यहाँ पे दो स्तूप हैं, एक अशोक ने बनवाया था, एक बाद में सातवाहन ने बनवाया। क्या आपने धरनी कोटा का नाम सुना होगा? अभी हम लोग प्लस क्लास में डिस्कस ही कर रहे थे। हाँ, यहीं पे बाद में इस चीज का डेवलपमेंट हुआ, ठीक है, धरनी कोटा अमरावती, ठीक है। तो Amaravati stupa of Ashoka was discovered by Colin Mackenzie. इसकी खोज कॉलिन मैकेंजी ने 1797 में की थी, सत्रह सौ सत्तानबे में। और फिर बोला जाता है कि Ashoka pillar was special feature of the Amaravati stupa. और इस अमरावती स्तूप का सबसे स्पेशल फीचर क्या है? अशोक के पिलर।
ठीक है, जो कि तोरण के पास में बनाया गया है। और लोग जो थे उसकी वर्शिप करते थे, उसकी पूजा करते थे जब जब वो स्तूप जाते थे। जो भी लोग स्तूप जाते हैं उसके द्वार, गेट, तोरण के पास में एक अशोक का स्तंभ है, अशोक पिलर है, उसकी पूजा करते हैं। ये अमरावती स्तूप की सबसे खास बात है। और दूसरा, ये स्तूप मार्बल में है। It built during Satavahana period, ठीक है, हाँ। Ashoka stupa at Amaravati was ornamented by Satavahana king Pulumayi second. तो सातवाहन ने वहां पे एक स्तूप तो बनवाया ही है, साथ में जो अशोक के स्तूप थे उनको और ज्यादा क्या कराया है, सजाया है, ऑर्नामेंटेड किया है। किसने? सातवाहन के राजा पुलामई सेकंड ने। क्लियर है? ये देखिए, ये तोरण द्वार देखेंगे आपको, ठीक है। ब्रिटिश जो थे ना वो रिमेन्स में थे, रिमेन्स का जो मार्केट था पुरानी चीजों का, ठीक है, हाँ, एंटिक्स का, ये सब इन्होंने तो बनाया। ये देखिए आपको साल गॉडेस जो है दिख रही है आपको, गॉडेस ऑफ फर्टिलिटी, साल वृक्ष को पकड़ते हुए इसे साल भंजिका का नाम दिया गया है। क्लियर? हाँ। और ये आपको दिख रहा है तोरण, और तोरण में अगर आप देखोगे तो दोनों साइड आपको इमेज जो दिख रहे हैं सेम साइज है। जो इमेज इधर है, अगर उधर से आप देखोगे कई जगह दो, मतलब जो इमेज वहां ऊपर है और नीचे है, दोनों के सेम साइज में बनाए गए हैं। ये तोरण की सबसे खास बात है। और तोरण के गेट पे आप देखेंगे अलग अलग तरीके से फूल, पत्ती, डिजाइन, एलिफेंट, सिंबॉलिक। मतलब यहां पे अगर आप देखोगे तो गौतम बुद्ध को सिंबल के साथ में भी डिपिक्ट किया गया है। किसके साथ में? सिंबल के साथ में। क्लियर हुआ यहां तक? ठीक है, हाँ, सिंबल के साथ में डिपिक्शन के कारण ही एनिकोनिज्म बोला जाता है। क्लियर? हाँ। अब आइए, ये तीन स्तूप हो गए। अब हम आते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ स्टूपा। मान लीजिए अगर आपसे कभी पूछ ले मेंस के क्वेश्चन में कि discuss the features of stupa, clear है, या discuss the importance of stupa, ठीक है, and give the detailed about stupa architecture. लिख लो आप, क्वेश्चन लिख सकते हो, ठीक है, क्वेश्चन लिख लो आप, ठीक है, हाँ, क्वेश्चन लिख लो। Discuss the importance of stupa and detailed their detailing their architectural features. ठीक है, इनके आर्किटेक्चरल फीचर्स को डिटेल करो। लिख लिया आपने ये क्वेश्चन? मुझे अभी चाहिए थर्टी मिनट में क्लास खत्म होने के बाद। अभी समझा रहा हूं, फॉर्मेट बताऊंगा, क्लास खत्म, जो मैंने समझाया आंख बंद करो लिख दो। डायमेंशन आपको याद रखने हैं बस, बाकी पेन तो आपकी चलेगी क्योंकि इतना तो आपको समझाया है। ठीक है, अब देखिए ये जो आपकी इंपॉर्टेंस ऑफ स्टूपा है उसमें आपको एक ये दिखेगा रिलीजन्स, रिलीजियस इंपॉर्टेंस, दूसरा फिलोसॉफिकल इंपॉर्टेंस, तीसरा हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस। पहले ये तीन देखते हैं। तीन में जो सबसे पहले ना रिलीजियस इंपॉर्टेंस, बच्चों रिलीजियस इंपॉर्टेंस में आप देखेंगे सबसे पहले लिखा हुआ है कि रिलिक रिपोजिटरी था। इट मींस कि जो स्तूप है वो धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण है, बिकॉज यहाँ पे संत मतलब बुद्धिस्ट मॉन्क और गौतम बुद्ध के कई अवशेषों पे बने हुए हैं। तो रिमेन्स पे, रिलिक्स पे बनते थे, अस्थि अवशेषों पे, इसलिए धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण है। दूसरा, ये सेक्रेड प्लेस होता था। आगे चल के कई सारे स्तूप जो हैं वो चैत्य में बनाए गए। मैं आपको बताऊं, चैत्य, चैत्य केव होती थी जहां वर्शिप होता था। हमें ऐसी कई चैत्य मिलेंगी जहां पे स्तूप अंदर है और लोग जाते हैं गुफा में और उस स्तूप की पूजा करते हैं। तो अभी जो स्तूप आपको इंडिविजुअल दिख रहा है ना, sometime stupa later after the like sorry after the Mauryan period stupa जो था that was become the part of the chaitya also, वो चैत्य में भी बनाया जाता था। नेक्स्ट अगर आप देखेंगे सर्कम्बुलेशन पाथ दिख रहा है, मतलब यहां पे लोग परिक्रमा करते थे, प्रदक्षिणा पथ, क्लियर है, परिक्रमा करते थे। लोगों का मानना था, एक वर्शिप पर्पज के लिए यूज होता था। तो क्या आप इसके रिलीजियस इंपॉर्टेंस को लिख लोगे? टेल मी। नेक्स्ट है फिलोसॉफिकल इंपॉर्टेंस। बच्चों फिलोसॉफिकल इंपॉर्टेंस में सबसे खास बात है मेडिटेशन। लोग मानते हैं stupa is a place of meditation, place of meditation. Next है कॉमेमोरेटिव, मतलब इन तिब्बत, ठीक है, स्टूपा बिल्ट, ठीक है, ऑन द ओकेजन ऑफ, ठीक है, सॉरी ओकेजन नहीं लिखेंगे, ठीक है, stupa built to show the, ठीक है, हाँ, built to show the life या to celebrate the life events of, ठीक है, to celebrate the life events of, to celebrate life events of Buddha. Clear है? गौतम बुद्ध के लाइफ इवेंट को सेलिब्रेट करने के लिए बनाया जाता है तिब्बत में, दैट्स वाई वो कोमेमोरेटिव भी है। Okay, yes, next one, symbolic. Why it is known as symbolic? Symbolic का यहां पे मतलब क्या है? सिंबॉलिक का मतलब ये है, जैसे आपने धमेक स्तूपा का नाम सुना है? धमेक स्तूपा सारनाथ में है। अब ये स्तूपा क्यों बनाया गया है? इसलिए क्योंकि ये सिंबल है, प्रतीक है किसका? फर्स्ट सरमन का, जो इन्होंने पहला उपदेश दिया था, और दूसरा एट फोल्ड पाथ, अष्टांगिका मार्ग, क्योंकि यहीं पे पहला सरमन दिया था, यहीं पे अष्टांगिका मार्ग बताया था। इन दोनों के प्रतीक के रूप में धमेक स्तूप जो है सारनाथ में उसका मतलब प्रतीक के रूप में माना जाता है। क्या ये आपको क्लियर हुआ? इसको थोड़ा सा आंसर राइटिंग में इलेबोरेट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस। अब हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस में मौर्य, क्या हमें इससे मौर्य के बारे में पता चलता है? जी हाँ, मौर्य के बारे में हमें भरूत, ये भरूत है, ठीक है, हमें भरूत स्तूपा, सांची स्तूप से मौर्य के बारे में पता चलता है। अमरावती भी लिख लो यहाँ पे, अशोक ने बनाया था। सातवाहन के अमरावती स्तूप से हमें सातवाहन के बारे में पता चलता है। अमरावती में दो स्तूप थे, one was built by the Ashoka, second one the Satavahana. It also gives the inform sorry it also giving the information about the ancient dynasties. They gave the information about the Mauryas, the Satavahan. Also you can mention the Guptas, because Dhamek Stupa was at that time developed by the Guptas. क्योंकि हमें सारनाथ के स्तूप में बाहरी जो है उसमें तोरण was built by the Chandragupta second, and Chandragupta second mention their name there.
Okay, on the Toran. So it also giving the historical, uh, uh, like the fact, that's why it is historically important, important, philosophically importance, because philosophical importance because it talks about the meditation, because stupa is a place of meditation, commemorative because the life of uh, the life events of the Buddha was celebrated in the Tibet. Okay, or on this occasion the stupa was built in Tibet. So commemorative, symbolic. It also gave the philosophical evidences about the eightfold path. Dhamek Stupa gave the giving the information about the first sermon and also about the eightfold path. The symbolic re representation of the philosophic philosophy of the Buddhism. Okay, yes, getting the point. Next one, architectural importance. Architectural importance के कारण हम इसे बोलते हैं ओल्डेस्ट स्टोन स्ट्रक्चर। इवन अगर बोला जाए तो हमारे यहाँ पे आर्किटेक्चर में अर्लीस्ट स्टोन स्ट्रक्चर अगर कुछ है तो यही है। Second, evidence of the aniconism, ठीक है, because on Toran the life of Buddha या गौतम बुद्ध रिफ्लेक्ट विथ सिंबल्स। क्या हमने इनके बर्थ को लोटस और बुल के साथ बताया है? क्या हमने इनके रेनुसिएशन को हॉर्स के साथ बताया है? क्या हमने इनके निर्वाण प्राप्ति को मैं आप पीपल सॉरी बोधि ट्री के साथ बताया है? क्या हमने इनके महापरिनिर्वाण को या ज्ञान प्राप्ति को व्हील से बताया है, चक्र से? क्या हमने इनके महापरिनिर्वाण को स्तूपा से बताया है? जी हाँ, महापरिनिर्वाण स्तूपा।
That's why जब हमने गौतम बुद्ध को ही प्रेजेंट करने के लिए, रिफ्लेक्ट करने के लिए जब हमने सिंबल्स का यूज किया, तो दैट्स वाई आर्किटेक्चर में ये एनिकोनिज्म, मतलब जब आप किसी चीज को, किसी पर्सन को उसके सिंबल्स के थ्रू प्रेजेंट करते हो तो उसे हम एनिकोनिज्म कहते हैं। ये आर्किटेक्चरल इंपॉर्टेंस है स्तूपा की। Inclusion of text in the narrative panels, there are a story, Jataka story was there, Tara, goddess Tara, Tara की स्टोरी है। हमें बहुत से स्तूप के जो बाहर आपके ये दिखेंगे वेदिका, वेदिका में तारा की स्टोरी दिखाई गई है। तो ये नैरेटिव कहानियों को भी समझाता था, कहानियों को एक्सप्लेन करता था। फिर इधर आ जाते हैं diplomatic, diplomatic importance, ancient ties between the India and South East Asia nation. एक जनरल क्वेश्चन है, does India use their past in diplomacy, in foreign policy? Yes. जब हम श्रीलंका की बात करते हैं तो भगवान राम और हनुमान याद आते हैं। जब हम साउथ ईस्ट एशिया के साथ में डिस्कशन करते हैं तो वहां पे, और या फिर चाइना हुआ या जापान हुआ, हमारे लिए बुद्धिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। ललित विस्तार नाम का एक ग्रंथ है जिसके जिसके ट्रांसलेशन जब अंग्रेजों ने किया तो बुद्धिज्म को लाइट ऑफ एशिया के रूप में दिया। Buddhism the light of Asia. Clear? तो this is the importance of the stupa. चलो क्वेश्चन करो, बताओ पहले क्वेश्चन का आंसर। आई एम वेटिंग, पहले क्वेश्चन का आंसर बताओ, टेल मी, मैं हट जाता हूं साइड, बताओ आंसर। लिखा हुआ एक तरफ स्तूप, एक तरफ लोकेशन, नीचे दिखा हुआ how many of the pairs are given above are correct. Stupa Piprahwa stupa Bihar, Bharhut stupa Madhya Pradesh, Nagarjuna Konda Andhra Pradesh, ठीक है, Rambuar stupa Uttar Pradesh. Find out the correct answer, A B C D, only one pair, two pair, three pair, all four pairs. जल्दी बताओ, इतना टाइम नहीं है, जो बाद में देखेगा कमेंट बॉक्स में लिख के देगा।
बता देता हूं ना, तुम तो ऐसे समय बर्बाद करोगे। पिपरवा स्तूप सिद्धार्थनगर यूपी कुशीनगर है, तो ये गलत हो गया, ठीक है, ये गलत हो जाएगा, ये यूपी में है, सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। भरहुत स्तूप एमपी में सही है, नागार्जुन कोंडा सही है, रामबुआर स्तूपा उत्तर प्रदेश में कुशीनारा में है, या कुशीनगर बोल सकते हैं, ठीक है, जहां पे गौतम बुद्ध ने महापरिनिर्वाण निर्वाण प्राप्त किया था, ठीक है, इसे रामभर स्तूप भी कहते हैं। दैट्स वाई यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा only three pair, C is the correct answer. देखो इतना पढ़ने के बाद भी गलत आंसर आ रहा है। ओ हो हो हो, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश, भरूच मध्य प्रदेश अभी पढ़ाया। हाँ, अरे कुछ तो दिमाग लगा लेते, बच्चा बच्चा जानता नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश में। ओहो चलो आओ, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला, according to the text Ashokavadana, Ashoka distributed Buddha's relics and ordered the construction of stupas over them. The early stupas contained the harmika that represent the abode of the gods, which is absent in the later stupa due to formation of different sects of Buddhism. ठीक है, आपके ऑप्शंस है one only, two only, both one and two, neither one nor two. Tell me which is going to be correct. मैं आपको बता देता हूं ना, मैं तो आपसे पूछता ही रहूंगा। देखो भाई, पहला बिल्कुल करेक्ट है, अभी आपको पढ़ाया 84,000 वाला। ये जानकारी हमें अशोकवादन या फिर अवधान सूत्र से भी मिलती है। और सेकंड गलत है, मैं आपको बता दूं हर्मिका का इंपॉर्टेंस तो कॉम्प्लेक्स हो गया, लिख लीजिए विद द टाइम, ठीक है, हाँ, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑफ हर्मिका इंक्रीज्ड, ठीक है, तो ये और ज्यादा क्या हो गया, कॉम्प्लेक्स हो गया, ठीक है, लेकिन इसने इंपॉर्टेंस नहीं खोई है, ये और ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया। दैट्स वाई इसका आंसर ए हो जाएगा, one only. Next, with reference to the great stupa of Sanchi, consider the following statement. ठीक है, सांची के ग्रेट स्टूपा के बारे में आपको ये स्टेटमेंट बताने हैं। It enshrine religious religious relics और remains of Buddha and his disciple as well, बिल्कुल सही है, गौतम बुद्ध उनके डिसाइपल दोनों के रिमेन्स पे बना हुआ है, correct. It's it is decline as a religious site coincided with the decline of Buddhism in the Indian subcontinent, बिल्कुल सही है। बौद्ध धर्म जब हमारे यहाँ पे खत्म हुआ तो अब देखो ना, स्तूप का ज्यादा कल्चर नहीं, हम में से बहुत लोग स्तूप नहीं गए हैं, जो एमपी में होगा चला भी गया होगा, कोई बहुत दूर से स्तूप घूमने नहीं आता है, तो ये भी करेक्ट है।
The victory inscription of Chandragupta second carved on the railing of great stupa, बिल्कुल सही है। महान स्तूप जो है आपका स्टूपा सांची वाला, ठीक है, इसमें जो इसके ये हैं, आ, क्या कहते हैं, रेलिंग है, ये रेलिंग बाद में ऐड की गई गुप्ता पीरियड में, और इसमें चंद्रगुप्त सेकंड की विक्ट्री को शो किया गया जब इन्होंने साकों को हराया था। दैट्स वाई यहाँ पे आंसर हो जाएगा डी वन टू थ्री। क्लियर है? हाँ, अभी ये मेंस का क्वेश्चन करके दोगे मुझे, discuss the importance of stupa and detailing their architectural features या आर्किटेक्चर, ठीक है, ऑफ स्टूपा करके दोगे। कैसे ये बनेगा आंसर? बहुत आसान है, ठीक है। पहले इंपॉर्टेंस पूछा है, तो देखो इंट्रो में अबाउट स्टूपा, आप स्टूपा के बारे में थोड़ा इंट्रो दे दो, मैंने शुरुआत में जो वैदिक वाला बताया ना, थोड़ा सा आर्किटेक्चर के साथ जोड़ दो। मेन बॉडी में बहुत आंसर अंदर जाके डीप में नहीं लिखना है, आंसर को डेप्थ नहीं देना है, क्लियर है? आंसर को ना आप बहुत ज्यादा डेप्थ में मत ले जाओ, आंसर को आप ऊपर ऊपर रखो, वर्टिकल स्पेस में लेकर आओ उसे, ठीक है। वर्ट, सॉरी वर्टिकली एलेबरेट मत करो, हॉरिजॉन्टली करो। मेन बॉडी में पहला इंपॉर्टेंस, क्या इंपॉर्टेंस में हमारा हो जाएगा रिलीजियस, फिलोसॉफिकल, ठीक है, हिस्टोरिकल, आर्किटेक्चरल, डिप्लोमेटिक हो जाएगा, जी हाँ। उसके बाद फिर सेकंड फीचर्स या आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर में क्या हम यहाँ पे इसके आर्किटेक्चर को बता देंगे, माउंट को एक्सप्लेन करेंगे, माउंट अंड जो है हेमिस्फेरिकल। उसके बाद हम हर्मिका एक्सप्लेन करेंगे, जी हाँ, हम छतरी एक्सप्लेन करेंगे, जी हाँ। फिर हम मेधी, हम वेदिका, ठीक है, मटेरियल यूज्ड थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे, जी हाँ। लेकिन जब आप ये और ये लिखने जाओगे, इसके बीच में थोड़ी इसकी फिलोसॉफी भी दे देना, क्लियर है? हाँ। और फिर कंक्लूजन में सीधी सी बात है, आर्किटेक्चर पे क्वेश्चन है, आज भी बुद्धिज्म जो है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलीजियस प्रोस्पेक्टिव से एक बहुत अच्छा कंक्लूजन दे देना।
ठीक है, हाँ, तो लेक्चर को जो पीछे रह गए फास्ट देखो, इसको कंप्लीट करो। और अगर आप सीरियस तैयारी करना चाह रहे हो यूपीएससी की, तो आप देखोगे ज्योग्राफी, पीएसआईआर ये सब स्टार्ट हो ही गया है। साथ में आप मेरे साथ में अगर आप हिंदी मीडियम के हो तो आप बोथ बैच ज्वाइन करो, मैं वहां पे हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं, ठीक है। ये पूरी टीम है आपकी, क्लियर, जो आपको पढ़ा रही है, ओके। और आप इसको स्कैन करो, आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो। इस चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, बच्चों में शेयर करो, ठीक है। कर भला तो हो भला। और दूसरी सबसे खास बात, DEEPAK1 कोड यूज करें, सब्सक्राइब करें, सेवन ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है। भरोसा देता हूं, जहां पे लोग एक डेढ़ लाख रुपए देकर भी वो क्वालिटी नहीं पा पाते होंगे, उस क्वालिटी पे हम आपको पढ़ाएंगे और 2024 का एग्जाम क्रैक कराएंगे। सिलेबस आपके 2024 के पहले कंप्लीट होगा, रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगी, बाद में आपको मेरे पर्सनल मेंटरशिप में आंसर राइटिंग पे फोकस कराया जाएगा, ठीक है। तो ज्वाइन करिए इसको अच्छे से और मिलते हैं आप कल की क्लास में। कल हम अशोक के पिलर पे डिस्कशन करेंगे। रेडी हैं आप? ठीक है, तो अशोक के पिलर को डिस्कस करेंगे। सेशन को लाइक कर देना, ठीक है।